कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतूर्थी को महिलाएं अपने पती की लंबी आयू के लिए करवा चोथ का वरत रखती है इस साल ये वरत 24 अक्टूबर 2021 दिन रविवार को रखा जाएगा ये वरत अपने नियमों को लेकर बेहत कठीन माना जाता है सुर्योद्यों 2 से पहले ये वरत शुरू हो जाता है पूरे दिन निर्जला वरत के बाद रात को चांद के दरसन के बाद वरत खोला जाता है करवा चोथ का वरत स्वागिन महिलाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण माना जाता है इस दिन महिलाएं पती की लंबी उम्र के लिए निर्जिला वरत रखती है इस बार रविवार 24 अक्टूबर 2021 किसको ये वरत रखा जाएगा पात साल बाद फिर इस करवा चोथ पर सुभ योग बन रहा है करवा चोथ पर इस बार रोहिनी नक्षत्र में पूजर होगा तो महीं रविवार का दिन होने की वज़े से सूर्य देव का विवरती महिलाओं को आसिरवाद प्राप्त होगा ये वरत बहुत नियम और सावधानी से किया जाता है आईए जानते हैं क्या है वो काम जो आपको वरत रखते समय नहीं करना चाहिए करवा चोथ के दिन देर तक ने सोएं क्योंकि वरत की शुरुआत सूर्यो देव के साथ ही हो जाती है पूजा पार्ट में भूरे और काले रंग को सुब नहीं माना जाता है हो सके तो इस दिन लाल रंग के कपड़े ही पहने क्योंकि लाल रंग प्यार का प्रतीक माना जाता है खुद ने सोने के अलावा इस दिन महिलाओं को घर के किसी भी सोते हुए सदश्य को उठाना नहीं चाहिए हिंदू सास्त्रों के नुसार करवाचोत के दिन किसी सोते हुए व्यक्ति को निंद से उठाना एशुब होता है सास की दी गई सरगी करवाचोत पर सूब मानी जाती है व्रत शुरू होने से पहले सास अपनी बहु को कुछ मिठाईयां कपड़े और सरंगार का सामान देती है सरगी का भोजन करे और भगवान की पुजा करके निर्जला वर्त का संकल्प ले व्रत करने वाली महिलाओं को अपनी वानी पर नियंतरन रखना चाहिए महिलाओं को घर में किसी बड़े का अपमान नहीं करना चाहिए सास्त्रों में कहा गया है कि करवाचोत व्रत के दिन महिलाओं को पती से जगडा नहीं करना चाहिए जगड़ा करने से आपको वरत का फल नहीं मिलेगा करवा चोत के वरत के दिन सफेद चीजों का दान करने से बचे जैसे सफेद कपड़े, दूद, चावल, दाही और सफेद मिठाई दान ने करे आज के दिन नुकिली चीजों के इस्तेमाल से बचे सुई धागे का काम ने करे कड़ाई सिलाई या बटन टाकने का आज के दिन ने करे तो अच्छा है सुब महूरत रोहिनी नक्षात्र में चांद निकलेगा और पूजन होगा किष्ण पक्ष की चतुरती ती थी इस साल 24 अक्टूबर 2001 की सर्विवार सुबह 3 बज़ कर 1 मिनट पर सुरू होगी जो अगले दिन 25 अक्टूबर को सुबह 5 बज़ कर 43 मिनट तक रहेगी इस दिन चांद निकलने का समय 8 बज़ कर 11 मिनट पर है पूजन के लिए सुब मौरत 24 अक्टूबर 2021 को शाम 6 बज़ कर 55 मिनट से लेकर 8 बज़ कर 51 मिनट तक रहेगा करवा चोथ वरत की पूजा विदी सुबह सुर्योदों से पहले उठकर इसनान कर ले इसके बाद सर्गी के रूप में मिला हुआ भोजन करे पानी पिए और गणेजी की पूजा करके निर्जिला वरत का संकल पले इसके बाद शाम तक ने तो कुछ खाना और ना ही पीना है पूजा के लिए शाम के समय एक मिट्टी की वेदी पर सभी देवताओं की स्थापना कर इसमें करवा रखे एक ठाली में धूप दीव चंदन रोली सिंदूर रखे और घी का दीपक चलाए पूजा चांद निकलने के एक गंटे पहले शिरू कर दे इसके बाद चांद के दर्शन कर व्रत खोले धन्यवाद जैहिन जैभारत